नमश्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है पेश आज 19 जून शनिवार सुबे 8 बजे राजस्तान की खास खबरे राजस्तान के चिकित्सा मंत्री डॉक्टर रगू शर्मा ने कहा कि ऑक्सीजन उतपादन के एक शेतर में राजस्तान जल्द ही आतम निर्वर बन जाएगा उन्होंने कहा कि राजस्तान में विबिन संस्थानों दुवारा लगाये जारहे उक्सीजन जनरेशन प्लांट तथा अन्योप करनों के जरिये आने वारे दिनों में लगबग 1000 मिट्रिक टन उक्सीजन का उतपादन किया जा सकेगा जिकित्सा मंत्री ने कहा कि दूसरी लहर में सबसे ज़्यादा परिशानी अक्सीजन को लेकर देखनेक में आई इससे निजात पाने के लिए सरकार अक्सीजन उतपादन के पुखता इंतजाम कर रही है उन्होंने कहा कि परदेश में विबिन जगों पर लगाये जा रही अक्सीजन जनरेशन प्लांट अक्सीजन कंस्ट्रेटर के जरी प्रियाप्त मात्रा में अक्सीजन का उतपादन किया जा सकेगा उन्होंने कहा कि तीसरी लहर में हलात कैसे भी हो सरकार इसका सामना करने के लिए व्यापक स्थर पर तैयारी कर रही है जुंगरपुर के साबला था नक्षेतर की पिंडावल के पास पेट्रोल पंप सेल्समेन से शुकरवार को 4 लाख की लूट का मामला सामने आया है लेकिन वह देखते ही देखते ओजल हो गए सुशना पर पहुंची पुलिस ने बताया कि उद्यपूर बांसवडा मार्गसित पिंडावल गाम के पेट्रोल पंप से जुड़ा है शुकरवार दोपहर तक जमा हुए करीब 4,40,000 रुपे का कलेक्शन लेकर सेल्समेन रमेश समीप के साबलस्तित बैंक में जमा करवाने जारा था तबी बदमाशों ने उससे रुपई लूट लिए पुलिस बदमाशों की तलाश कर रही है परिवहन विभाग से बड़ी खबर सामने आई है जहां घूसकोर परिवहन निरिक्षकों की बहाले का रास्ता साफ हो गया है जानकारी के अंसर पांच साल बाद आदा दर्जन से अधिक निरिक्षक बहाल होंगे ACB ने 2016 में परिवहन विभाग में कारवई की थी दलाल के माद्यम से परिवहन निरिक्षक गाड़ियों को बिना चलान के पास करवाते थे परिवहन मंत्री ने फाइल पर मंजूरी दे दी है अब परिवहन विभाग इनके बहाले के आदेश जारी करेगा बतादें की परिवहन निरिक्षक हितेश चंदूर, एमेम शर्मा, कलमी राम मीना, संजे मंडूरा, मुकेश कुमार से इत अन्य निरिक्षक बहाल होंगे जोद्फुचले की उद्यमंदिर थानक्षेतर में लॉकड़ॉन में राशन समगरी दिलाकर दुषकरम करने का मामला सामने आया है शादी शुदा महिला ने एक व्यक्ती पर दोस्ती बढ़ा कर दुषकरम करने का आरोप लगाते हुए मुकदमा दर्स करवाया है साथ ही दस दिनों से यौन शोषन करने का भी आरोप लगाया है पुलिस ने मामला दर्जकर जांच शुरू कर दी है दसवे और बारिवी के चात्रों के मार्किंग फॉर्मूले को लेकर बड़ी खबर सामने आई है RBSC बोड ने दसवे और बारिवी के चात्रों के लिए मार्किंग की तयारी की है राजस्तान बोर्ड ने 12 सदस्य कमेटी का गठन किया है इसके लिए शिक्षा निदेशक सौरब स्वामी को जिम्मेदारी दी गई है मार्किंग फार्मूले को लेकर यह कमेटी एक सब्ता में अपनी रिपोर्ट देगी जालवर्चले के जालरा पाटन था नक्षेतर में एक ट्रांस्पोर्ट व्यवसाई द्वारा पेड़ से फंदा लगाकर आतम हत्य कर लिए जाने की जानकारी सामने आई है सुषना पर पहुंची पुलिस ने शव को फंदे से उतरवा कर अस्पताल की मोचरी में रखवाया है पुलिस ने बताया कि व्यवसाई का चंदरभागा नदी के पास नौलखा पहाडी के वनक्षेतर में शव लटका मिला केंद्रिय स्वास्ते मंत्राले ने सबी राजों और केंदर शाशित परदेशों से अग्रे किया है कि स्वास्ते कर्मियों की कुशल्ता तथ सुरक्षा के लिए तेजी से कदम उठाये जाए और संशोदित महमारी अधिनियम को कड़ाई से लागू किया जाए मंत्राले में सेयुक्त सचिव लव अगरवालनी राजों की अतिरिक्त मुख्य सचिवों, परधान सचिवों और स्वास्ते सचिवों को लिखे पतर में कहा है कि स्वास्ते कर्मियों की हर मोर्चे पर कोविड-19 परबंदर में सबसे एहम भूमिका है उन्होंने कहा कि मंत्राले ने कई मौकों पर स्वास्ते क्षेतर में काम करने वाले लोगों के रहने और काम करने के स्थानों पर उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करने की जरूरत पर जोर दिया है अधिकारी ने कहा कि देश ने व्याफक तोर पर स्वास्त्यक शेतर के लोगों की प्रयासों की सराहना की है लेकिन कुछ उधारन है जिन में उनकी साख पर धबा लगाया गी और कुछ मामलों में तो स्वास्त्यक अगर्मियों के खिलाफ हिंसा हुई अजमेचले के भगवानगर स्थानक शेतर में एक परिवार के साथ अजीब वाक्या हुआ गर्मी से परिशान परिवार ने सोचा कि बाहर अच्छी हवा है तो मेंगेट खुला रख लेते हैं हवा आती रहेगी लेकिन मौके का फाइदा उठा कर चोर घर में घुसाए और पांच लाग से जादा के सोने के जेवर और नगडी चुरा ले गए यही नहीं चोर असली नकली जेवरात चोड़ गए और असली ले गए सूशना पर पहुंची पुलिस ने घर्टना सल का निरिक्षन कर चोरों की तलाश शुरू कर दी है राजस्तान लोग सेवा आयोग द्वार सहाय कभियंता परतियोगी परिक्षा 2018 की कांसलिंग 23 जून से शुरू किये जारी है यह कांसलिंग 28 जुलाई तक थोगी अभियर्थी आयोग की वेबसाइट से आज 19 जून से विस्तरत आवेदन पतर कांसलिंग लेटर डाउनलोड कर सकेंगे आयोग सचिव शुबम चौदरी की अनुसर सहाय कभियंता राजे सेवा के मुख्य परिक्षा परिणाम 4 मार्च 2021 को घोशित किये गए थे इस परिणाम में एस्ताई रूप से सफल अभियर्थियों की पातरता जांच कांसलिंग के माध्यम से आयोग कराले में 23 जून से 27 चुलाई प्रात्य इमम श्याम सतर और 28 चुलाई को प्रात्य सतर को संपादित की जाएगी कांसलिंग के लिए उपस्तित होने वाले अभियर्थियों को आयोग की तरफ से यात्र या दैनिक खर्चा नहीं दिया जाएगा